असकार दोस्तों नेशनल इंडिया न्यूज देख रहे हैं आप और इस वक्त की एक बड़ी और ब्रेकिंग न्यूज उत्तर प्रिदेश से सामने आ रही है जी हाँ उत्तर प्रिदेश में यूपी लेकपाल परिक्षा में पेपल लीग का मामला सामने आया है तुरी खबर क् बार की तरह नाकाम हुई है महीं कानपुर शहर में कई केंद्रों पर लेकपाल परिक्षा के दोरान कड़ी सुरक्षा के बावजूद छात्र इलेक्टोनिक गैजट से नकल करते पकड़े गए हैं आपको बता दें कि प्रिदेश के बारा मंडलों में होने वाली इस परिक् खबर है उत्तर पिर्देश की पूरी बवस्ता पर सुरक्षा बवस्ता पर परिक्षा कराये जाने की उसको लेकर के लगतार सवाल खड़े होते हैं इससे पहले भी कई एक्जाम जो है वो लीक हो चुके हैं अकलेश यादब ने समाजबादी पार्टी ने इस घटना को ले कर योगी सरकार पर निशाना साधा है तो दोस्तों उत्तर पिर्देश से एक बड़ी खबर सामने आए जिस तरह से लेकपाल भरती परिक्षा का पेपर लीक हुआ है उसको लेकर के अखलेश यादब ने भी अपने ट्यूटर के जरिये लिखा है आज लेकपाल भरती परिक कि यहां शिर्मिक चपरासी बनके रह जाएं भाजपा वेतन पेंसन के खिलाप है तो अखलेश यादब ने साफ तोर पर यह आरूप लगाया है कि भारती इंता पार्टी नहीं चाहती है कि कोई भी परिक्षा पूरी हो सके और लोगों को नौक्रियां मिल सके तो लगातार उत्तर पिर्देश सरकार पर सवाल खड़े हो रहे हैं लेकपाल भरती परिक्षा का पेपर लीक होने के बाद से बिपक्ष भी लगातार योगी सरकार पर हमला वर है आप देखना होगा इस मामले को लेकर के कितने आरूपियों को गिरफतार किया जाता है और राजस सरकार क कि तरफ से क्या कुछ कारवाई की जाती है फिलाल इस ख़बर में सिर्फ इतना ही आपकी क्या रहा है कमेंट करके जरूर बताएं चैनल पर अगर आपने है तो प्ली चैन को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए का बहुत शुक्रिया